पंजाब के लुध्याना में हैरान करने वाला मामला सामने आया है मामला तो सीवेज चोक का है लेकिन उस सीवेज में क्या कुछ था जब उसे देखा गया तो लोगों के होश होड़ गए और सोचने पर मजबूर हो गए कि उनके अगल बगल कैसे लोग रह रहे हैं दरसल सीवेज में इतने ज्यादा मात्रा में कंडोम पड़ा हुआ था जो की यूजड कंडोम था और वो इस्तमाल किया हुआ कंडोम की वज़ा से सीवेज चोक हो गया था तो सवाल ये है कि आखिर इतने सारे कंडोम यूजड कौन कर रहा है सीवेज चे आ रहे बदबू की वज़ा से वहाँ पर जल जमाओ की वज़ा से बिमारी पैता हो सकती है इस वज़ा से वहाँ के रहने वाले निवासियों ने अपनी परिशानी बताई जब वहाँ पर सफाई कर्मी सामने आते हैं जब सीवेज का धकन खोलते हैं तो सब के होश उड़ जाते हैं और वो देखते हैं कि यहाँ पर कंडोम के धेड सारे यूजड कंडोम पड़े हुए थे और सब का माता ठणक जाता है लोग परिशान हो जाते हैं कि इस तरह से कोई कैसे कर सकता है और ये करने वाला कौन है इसके बाद वहाँ के महले निवासियों से जब पूशताच की गई तो पता चला कि वहाँ पर एक पीजी है जहाँ पर तमाम लड़के रहते हैं और वहाँ पर ऐसे आरोफ लगा जा रहे हैं उन लड़कों पर कि वो लड़कियां बुलाते हैं और इस तरह से इस गतिविधी में बुलिप्त हैं और लगातार वहाँ पर जिस फरोशी के भी काम किये जाते हैं तो इस वज़ा से उन पर संगीन आरोफ लगा जा रहे हैं कि इ नाका सीवरेज जाम हो गया था, इसकी सफाई के लिए लोगों ने सफाई करमचारियों को बुलाया, जब सफाई करमचारियों ने सीवरेज का ढखकन खोला तो उनकी आखे फटी की फटी रह गई, सीवरेज सैक्रो यूज कॉंडोम से अटा पड़ा था, महले को लोगों का गुस्सा, फूट पड़ा, उन्होंने बताया कि यहां के एक पीजी में लड़के रहते हैं, जो खुले आम लड़कियों को बुलाते हैं और गलत काम करते हैं, इस कारण महले का सीवरेज ब्लॉक हुआ है, इसका खामियाजा अस्थान ये लोगों को भगतना पड़ रहा है उन्होंने पुलिस प्रशाशन को जल्द से जल्द पीजी को खाली करवाने की मांग उठाई है, महले वालों ने ये भी आरोप लगाया है कि जब लड़कों की शिकायत पुलिस से की गई तो उन्हें पता चुला कि पुलिस से भी उनकी सेटिंग हो रखी है और इसलिए उन से समस्या भी हो चकती है क्योंकि सीवरेज जो है चोक हो चुका है इन सभी गंदगियों से जो की वहाँ पर स्त्रैकडों यूज़ कोंडों मिले हैं तो इस खबर पर इस तरह से खबर पर आपकी जो भी रा है हमें कमेंट करके ज़रुर बताएं